Hello everyone, once again welcome to Coin Solution YouTube channel. Finally जो लोग Aeps में काम करते हैं, बैंकिंग, जो लोग बैंकिंग सिस्टम में काम करते हैं, उन लोगों के लिए ये अपडेट बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जिसे कि आप लोग जानते हैं कि 2024 आते आते Aeps बैंकिंग सिस्टम में बहुत सारा अपडेट आप लोगों को देखने को मिला है। इससे पहले Aeps को सिक्योर करने के लिए N P C I U I D I ने टू एफ ए ऑथेंटिकेशन को लॉन्च किया था और ये टू एफ ए ऑथेंटिकेशन कुछ दिन चलने के बाद उसको भी हटा दिया गया है, क्योंकि बहुत सारा बैंकिंग में जो लोग काम करते हैं, Aeps में जो लोग काम करते हैं, उन लोगों को बार बार फिंगर देने के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रहा था। तो एन पी सी आई और यू आई डी आई ने ये जो ये जो अपडेट है उसको हटा दिया गया है। लेकिन ओल्ड फिंगरप्रिंट डिवाइस था, चाहे किसी भी कंपनी का, मॉर्फो, मंत्रा, स्टारटेक या पी बी पाँच सौ दस या कोई भी जो फिंगरप्रिंट डिवाइस था, वो फिंगरप्रिंट डिवाइस को l0 के कैटेगरी में डाल दिया है। और नया जो फिंगरप्रिंट डिवाइस आ रहा है और जो फिंगरप्रिंट डिवाइस आपको लेना चाहिए, अगर आप फिंगरप्रिंट डिवाइस l0 में काम कर रहे हैं तो आगे से आप ये नहीं कर सकते। इससे पहले भी बताया गया था कि जो l0 device है वो वर्क नहीं करेगा, लेकिन एन पी सी आई और यू आई डी आई ने एक फैसला किया था, जो लोग काम करते हैं उन लोगों के लिए अभी इतना जल्दी डिवाइस अरेंज करना बहुत मुश्किल है, अगर वो होता है तो वो काम रुक जाएगा, तो इसलिए जो डेट है उसको थोड़ा सा बढ़ा दिया गया था उसको। लेकिन अभी वर्तमान सिचुएशन में एक अपडेट आया है कि चाहे आप मंत्रा का या मोर्फो का ऑफिशियल वेबसाइट में जाके आपको नया आरडी सर्विस लेना है तो उसमें एक डेट मेंशन किया गया कि बाद आपको l0 का जो आरडी सर्विस है वो नहीं चलेगा, क्योंकि जो लोगों का ये दो तीन महीने से पहले आरडी सर्विस ख़त्म हो गया था और उन्होंने आरडी सर्विस परचेस करने के लिए मंत्रा का या मोर्फो का वेबसाइट में जाके आरडी सर्विस परचेस किया था, तो उनको ओनली फोर्टी रुपीज़ दे के ये जो डेट तीस September तक का उनको बढ़ा दिया गया है उनका डिवाइस। मतलब इसमें ये साबित होता है कि तीस September के बाद l0 device पूरी तरीके से काम नहीं करेगा। और एन पी सी आई और यू आई डी आई ने ये भी देखा कि मार्केट में अभी बहुत सारे के पास l1 device ऑलरेडी आ चुका है और कुछ Retailer या कुछ बैंक सी एस पी के पास अभी तक या बैंक के पास अभी तक l1 device नहीं आया है। तो उन लोगों को मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप ये काम को आगे आ, करना चाहते हैं और आप अपना काम को स्टॉप नहीं करना चाहते हैं तो आपको डिवाइस खरीद लेना चाहिए, क्योंकि उसके बाद आपका प्राइस जो है बहुत ज़्यादा ऊपर हो सकता है। तो इसलिए मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप ये काम को आगे लेके काम करने हैं तो आप, आप l1 device ज़रूर खरीद लीजिए। तो आज के लिए बस वीडियो इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, ये इन्फॉर्मेशन आप अपना अपना फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।